The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. हल्द्वानी में मचे बवाल को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है और धामी सरकार बेनकाब हो गई है। पूरा मामला बेहद ही भयावह है, खौफनाक है, क्योंकि एक राज्य का मुख्यमंत्री शूट एट साइट का ऑर्डर दे रहा है, वो भी सिर्फ इस बात को लेकर कि मुसलमानों के मदरसे और मस्जिद को ध्वस्त किया गया और लोग ने इसका विरोध किया, तो इसके लिए शूट एट साइट का ऑर्डर आया। आपको जानकर हैरानी होगी कि हल्द्वानी में इस मदरसे और मस्जिद को गिराने पर रोक लगाई गई थी। स्टे ऑर्डर होने के बावजूद भी पुलिस ने इतने बड़े हरकत को अंजाम दिया और उसके बाद बवाल मचा तो मुख्यमंत्री शूट एट साइट का ऑर्डर दे गए, जिसमें अब तक छह लोगों की मौत हो गई। अब यह घटना कितनी भयावह है, कितनी सिहरन पैदा कर सकती है, जरा सोचिए। पुलिस पत्थरबाज के तौर पर दिखाई पड़ती है, महिलाओं को लाठी डंडे से पीटती नजर आती है। इस तरीके के रवैये वाली पुलिस का यह चेहरा कहीं ना कहीं धामी सरकार के रवैये को भी बेनकाब करती है। इस रिपोर्ट में जरा देखिए, हेडलाइन देखिए, द ऑब्जर्वर पोस्ट ने लिखा है कि हल्द्वानी मदरसा और मस्जिद ढहाने के मामले में देखते ही गोली मारने के आदेश के बाद छह मुसलमानों की मौत हो गई। यह रिपोर्ट अपने आप में सिहरन पैदा करने वाली है। दरअसल जिस तरीके से हमारे देश में अभी पांच पांच सौ साल पुराने विवाद को लेकर मंदिर बनाने का दावा किया जाता है और उस वक्त न प्रशासन का उफ निकलता है और न कभी शूट एट साइट के ऑर्डर आते हैं, लेकिन दूसरी तरफ जब मुसलमानों के इबादतगाह को या फिर मदरसे को, मस्जिदों को ध्वस्त किया जाता है तो उनके पास जो विरोध प्रदर्शन करने का अधिकार है वो भी छीन लिया जाता है। अगर कोई ऐसा करता है तो शूट एट साइट का ऑर्डर जारी हो जाता है और ऐसे में लोगों की जानें जाती है। हम इस मामले में आपको कई विजुअल्स दिखाने वाले हैं कि उत्तराखंड पुलिस का असली चेहरा क्या है, वहां के स्थानीय विधायक का बयान क्या है और साथ ही साथ किस तरीके से उत्तराखंड की पुलिस, जिनकी जिम्मेदारी शांति व्यवस्था बहाल करने की है, वो उग्रवादी की तरफ व्यवहार कर रहे थे, पत्थर फेंकते हुए नजर आए। अब यह मामला कैसे देखा जाएगा? उत्तराखंड में एक और जहां यूसीसी लाया जा रहा है तो दूसरी तरफ हल्द्वानी जैसी जगह पर मस्जिद मदरसे गिराकर यह भी बताने की कोशिश हो रही है कि यूसीसी नहीं, हम हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ रहे हैं।
चलिए दिखाते हैं आपको कि रिपोर्ट हमारे पास क्या है। यहां विजुअल देखिए अपने स्क्रीन पर। अंसार इमरान एसआर ने एक विजुअल दिखाया जिसमें बुलडोजर के सहारे ध्वस्तीकरण का काम चल रहा है और इसमें लिखा हुआ है, एक तरफ हल्द्वानी में मस्जिद को अवैध बताकर प्रशासन द्वारा शहीद कर दिया गया, दूसरी तरफ रात होते होते माहौल हिंसक होने के बाद तत्काल शूट एट साइट का ऑर्डर भी जारी कर दिया गया। अनाधिकारिक सूत्रों के मुताबिक अभी तक तीन लोगों की मौत हो चुकी है, लेकिन जो वेबसाइट पर खबर है यह आंकड़ा छह का पहुंचा है। खुद जिलाधिकारी ने भी इस मामले में पुष्टि की है, उनका स्टेटमेंट भी अभी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन इससे पहले कुछ विजुअल्स, कुछ हालात वहां के देख लेने भी उतने ही जरूरी है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर नरगिस बानो का एक ट्वीट है जिसमें विजुअल है। इसमें आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि घरों पर पत्थर फेंके जा रहे हैं, पुलिस के द्वारा पत्थरबाजी की जा रही है। अब यह हालात क्यों है? पुलिस की ड्यूटी क्या है? पुलिस की ड्यूटी शांति व्यवस्था बहाल करने की है या फिर पत्थरबाजी करने की है? क्या फर्क है उस उग्र भीड़ में और पुलिस में? कैसे पहचानेंगे आप? कपड़ों से तो ये पुलिस नजर आते हैं। यहां पर नरगिस बानो ने जो लिखा है, जरा देखिए अपने स्क्रीन पर कि हल्द्वानी में पुलिस ने पत्थर बरसाए। उत्तराखंड की पुलिस को आप कैमरे में साफ देख सकते हैं कि आम नागरिकों पर पत्थर बरसा रही है। कोई अपना आशियाना और अपनी इबादत गाह को टूटने के बाद विरोध भी नहीं करेगा क्या? सवाल तो जायज है। विरोध प्रदर्शन करने का तो हमारा संवैधानिक हक है। शांतिपूर्ण तरीके से कोई भी विरोध प्रदर्शन कर सकता है, अपने हक की आवाज उठा सकता है। लेकिन अगर कुचलने के लिए गोली मारने के आदेश जारी किए जाएंगे तो यह हैरान कर देने वाला मामला है। क्या कभी आपने ऐसा सुना है कि शूट एट अ साइट का ऑर्डर तब होता है जब कोई प्रदर्शन करे, विरोध करे, कोई जंतर मंतर पर धरना दे और उन्हें कह दिया जाए कि आप धरना मत दीजिए, नहीं तो शूट एट साइट का जो है हम ऑर्डर जारी कर देंगे, देखते ही गोली मार देने का। अब यहां से यह खबर बहुत बड़ी हो जाती है। पुलिस का यह चेहरा, पत्थरबाज पुलिस का यह चेहरा बता रहा है कि कहीं ना कहीं उत्तराखंड में यूसीसी लाने के बाद मनोबल लोगों का बढ़ रहा है कि एक समान जो कानून लाना है, अब उसके जरिए क्या मकसद है? क्या आप हिंदू राष्ट्र को बढ़ावा देंगे क्या? उत्तराखंड की सरकार चाहती क्या है कि उत्तराखंड में सिर्फ हिंदुओं का बोलबाला हो, उनके मदरसे को, मस्जिदों को गिराकर, वो भी बिना किसी नोटिस के, बिना किसी संज्ञान के, कि पुलिस की बड़ी कार्रवाई होने वाली है या फिर तोड़फोड़ होने वाला है, इसकी सूचना वहां के लोगों तक को नहीं दी गई।
फिर भी इतना बड़ा एक्शन लिया जाता रहा, तो इस पर आपत्ति तो लोग जताएंगे ना। स्थानीय विधायक क्या कह रहे हैं उस ट्वीट को भी देखना जरूरी है, ताकि आपको पता चले कि इस तरीके की कार्रवाई अप्रत्याशित थी। कहा गया कि हल्द्वानी का यह सबसे काला दिन था, ऐसा कभी देखा भी नहीं गया। शादाब चौहान ने ट्वीट शेयर किया है सुमित हृदयेश का, और ये हल्द्वानी के विधायक हैं सुमित हृदयेश। उन्होंने जो बयान दिया है वो सुनना भी जरूरी है, लेकिन उससे पहले शादाब ने जो ट्वीट किया है वो जरा देखिए अपनी स्क्रीन पर। हल्द्वानी के विधायक सुमित हृदयेश जी का बयान बेहद गौर करने के लायक है। और यह भी जानकारी मिली कि स्टे ऑर्डर होने के बावजूद बिना कॉन्फिडेंस में लिए हुए चीजों को किया गया, लेकिन फिर भी हम सब से शांति की अपील करते हैं। कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए और किसी को भी कानून का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। शादाब हुसैन ने उनके स्टेटमेंट को शेयर किया है, तो जरा सा आप सुनिए भी वो कह क्या रहे हैं। इस मामले में बात स्टे ऑर्डर की भी हो रही है कि स्टे ऑर्डर था, बावजूद इसके उस मस्जिद और मदरसे को गिराया गया। विधायक जी का बयान सुनिए।
आप एकदम वहाँ पहुँच जाते हैं और बिना इन्फॉर्मेशन के और ऐसी कार्रवाई को अंजाम दिया, लेकिन अनुचित हुआ जो भी हुआ। आज आज़ादी के बाद से आज तक कभी हल्द्वानी शहर में ऐसा हमने कभी नहीं देखा। तो बड़े बड़ा काला दिन है, बड़े दुख का विषय है।
तो देखा आपने किस तरीके से विधायक जी खुद चिंता जाहिर कर रहे हैं कि इस इलाके में वो हो गया जो कभी होता नहीं था। उनका कहना था कि इस मामले में स्टे ऑर्डर होने के बावजूद भी पुलिस ने ऐसी कार्रवाई की और अगर करने भी गए तो किसी को संज्ञान में नहीं लिया, तो बवाल तो बढ़ना था। और जब अब शूट एट अ साइट का ऑर्डर पड़ा है तो उसके बाद वहां हालात और बदतर हो गए। इंटरनेट ठप कर दिए गए हैं, कर्फ्यू लगा दिए गए हैं। इतना ही नहीं, जिलाधिकारी ने कहा है कि तीन चार लोगों के मरने की खबर तो हमें भी मिली है, लेकिन वेबसाइट्स पर यह कहा जा रहा है यह आंकड़ा छह के आसपास है। अब यह चौंकाने वाली रिपोर्ट है ही। ऐसे में उस खबर में जरा वापस चलते हैं, यह समझने की कोशिश करेंगे कि यहां पर छह लोगों की मौत की जो बात हो रही है, तो ऑब्जर्वर पोस्ट ने जो लिखा है वो कितना दुखदाई है और कितना शर्मनाक भी है कि पुलिस का असली चेहरा भी वहीं कैमरे पर दिखाई पड़ता है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि हल्द्वानी के बनभूलपुरा में एक मदरसा, इस्लामिक मदरसा और मस्जिद के विध्वंस पर प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच झड़प के बीच गुरुवार को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा जारी किए गए देखते ही गोली मारने के आदेश के कुछ घंटों बाद गोली लगने से लगभग छह लोगों की मौत हो गई है। नैनीताल की जिलाधिकारी वंदना सिंह ने कहा कि हिंसा में तीन से चार लोगों की मौत हो गई। बनभूलपुरा थाने के बाहर हुई हिंसा में कुछ लोगों ने फायरिंग की। जवाबी कार्रवाई में पुलिस ने भी हवाई फायरिंग की। गोली लगने से घायल तीन चार लोगों को अस्पतालों में मृत लाया गया, उनकी पहचान की जा रही है।
ऐसे में यहाँ हालात बद से बदतर हो गए हैं। पुलिस के रवैये पर भी सवाल है कि ये पुलिस पत्थरबाज कब से हो गई। तो कुल मिलाकर हल्द्वानी मामले में कहीं ना कहीं प्रशासन बेनकाब है। पुलिस सिस्टम, धामी सरकार का यह सिस्टम बेनकाब हो चला है कि कैसे इन लोगों ने इतने बड़े घटना को जानबूझकर बढ़ने दिया और अब शूट एट साइट का ऑर्डर देकर मामले की लिपापोती करने में लगे। जबकि सच्चाई यह है कि इस मदरसे और मस्जिद को गिराने का कोई ऑर्डर था नहीं, स्टे ऑर्डर था इस पर। फिर भी यह घटना घटी, लेकिन न ही मुस्लिम समाज के लोगों को कॉन्फिडेंस में लिया गया, न उन्हें कोई जानकारी दी गई। और ऐसे में जब विरोध हुआ तो पुलिस गोली मारने पर, पत्थर फेंकने पर उतारू हो गई। इसको लेकर पूरा देश हैरान है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, सच सबसे आगे।